आप सभी स्रोता बंद होगो मेरा नमस्कार चेहरे पर अगर अंचाहे बाल हों तो वह चेहरे की सुंदरता को खत्म कर देते हैं सुंदर और खुबसूरत चेहरा तो सभी को पसंद है मर्दों के चेहरे पर बाल होना आम बात है इससे उनकी खुबसूरती पर कोई खास फरक नहीं पड़ता है लेकिन महिलाओं के चेहरे पर बाल आफ़त की तरह होते हैं इसलिए महिलाएं इनसे पीछा छुड़ाने की पूरी कोशिस करती हैं और ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल अपने चेहरे पर करती हैं जो कुछ दिनों के लिए तो उनकी समस्या को दूर कर देते हैं लेकिन फिर से वहीं समस्या बहुत ज़्यादा बड़ी बन कर सामने आ जाती है ऐसे में वह अपना समय और पैसा दोनों भरवात करती हैं कभी-कभी तो इन प्यूटी प्रोडक्ट्स से चेहरे को नुक्षान भी होता है इसलिए यदि आप अंचाहे बालों से परिशान हैं तो हम बता रहे हैं कुछ एक नुस्ख है जिनके सहारे आप अपने अंचाहें बालों से रहत पा सकते हैं छुटका रापा सकते हैं इसके लिए आवश्यक समगरी नोट कर लिजे बेसन, नमक, हल्दी, एवं दूध इसकी जरूरत पढ़ेगी आपको अब करना क्या है आपको कि चार चमच बेसन का लिजे और उसमें एक बटा चार यानि कि वन फूर्थ चमच नमक डाल लिजे खल्दी डाल दीजे उसमें एक चमच अब इन तीनों को पहले अच्छे से मिक्स कर लिजे जब ये तीनों पूनता मिक्स हो जाए इसके बाद इसमें इतना दूध डालिए जिससे कि ये एक पेश्ट के रूप में बन जाए पेश्ट तयार कर लीजिए इसको आपको पूरे महिने में बस चार दिन यूज करना है यानि कि हर सब्ताह में एक बारिस का इस्तेमाल आपको फेश्ट पर करना है अगर आप ऐसा करते हैं फेश्ट पर या जहां भी आपके अंचाहे बाल हों आप चाहते हैं कि वो बाल आपके शरीर पर वहाँ न रहे उस पाट पर आप इस बाल को लगाए अपने बोडी के उस प पर आप इस पेश्ट को लगाएं अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको खुद बखुद दो महिने में रिजल्ट दिखने लगेगा कि वहां के बाल पतले होने लगेंगे और आपकी इसी स्कीन जो है वो ग्लोविंग और खुबसूरत होने लगेगी मुलाइम होने लगेगी तो स्कार दोस्टू